Hello everyone, welcome to my channel the creation studio. आज हम resin art में कुछ नया स्टार्ट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम फटाफट से रेजिन मिक्सचर मिक्स कर लेते हैं और उससे पहले ग्लोव्स फॉर सेफ्टी पर्पस। तो हमने ये ग्लोव्स पहले पहन लिए। वेट बैलेंस ऑन करेंगे, उसके बाद रेजिन एंड हार्डनर दोनों को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने three raise to one resin and hardener लिया है, एपोक्सी ट्रांसपेरेंट रेजिन हमने लिया है। अभी उसके बाद इसको मिक्स करेंगे। कोई भी इनर्ट मटेरियल से हम मिक्स कर सकते हैं। इनर्ट हम इसके लिए लेंगे ताकि अंदर कोई भी टाइप का रिएक्शन ना हो और हमारा केमिकल प्रॉपरली मिक्स हुए। तो हमने यहाँ पे मिक्स कर लिया है केमिकल। अभी हमें थोड़ा ज़्यादा केमिकल चाहिए, सो हम दोबारा मिक्स करेंगे और ये बड़े से बाउल में मिक्स किया हुआ मिक्सचर डालेंगे। तो ये हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है। अभी हम इसमें पर्ल वाइट कलर ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने एपोक का पर्ल वाइट कलर लिया है। जब भी हम कोई भी फ्रेम बनाते हैं तो उसमें जो बेस कोट होता है ना, वो शाइनी कलर हो और डल में शाइनी कलर हो तो वो बहुत ही सही दिखता है। तो इसके लिए हम यहाँ पे पर्ल वाइट कलर का बेस बना रहे हैं। तो ये हमने कलर ले लिया। अभी इसको मिक्स करेंगे, यूनिफॉर्म तरीके से ही मिक्स करेंगे और एक ही डायरेक्शन में मिक्स करेंगे। ये देखिए धीरे धीरे कलर रेजिन मिक्सचर में मर्ज हो रहा है। तो हमने जो बेसिक मटेरियल है वो रेडी कर लिया है। अब यहाँ पे हमने फोर इंच का siliconmould लिया है और इसको मीन्स ये मिक्सचर को ये मोल्ड में डाल देंगे इस टाइप से और इसको रहने देंगे। अभी एक्चुअली ये मेरा bulk order है तो मैंने इसी टाइप से फिफ्टीन फ्रेम्स बनाई है, सेम एज इस टाइप से ही बनाई है। अभी इसको ट्वेंटी फोर आवर्स सूखने देंगे और सूखने के बाद ये इस टाइप से लग रही है। मुझे यहाँ पे इस पर स्टिकर लगाना है, जो मैंने यहाँ पे Jai Shree Ram का स्टिकर बनाया है।
अभी ये स्टिकर को मुझे फ्रेम पे लगाना है, तो इसके लिए सबसे पहले मैं ये स्टिकर को सेलो टेप में ले लूँगी इस टाइप से। ये हमने पूरा सेलो टेप से कवर कर लिया और उसके बाद स्टिकर को निकालेंगे, तब ये सेलो टेप में चिपक जाएगा। ये देखिए इस टाइप से बहुत इजीली चिपक जाता है सेलो टेप में। इसको निकालने के बाद हम यहाँ पे बीच में स्टिकर लगाएंगे। ट्राई करेंगे कि ये स्टिकर प्रॉपरली बीच में ही सेट हो। अगर आपको अभी अंदाज़ा नहीं आ रहा है तो आप बीच में एग्जैक्ट मिडल में मार्किंग करके भी ये स्टिकर मिडल पे लगा सकते हो। And then rub it like this and remove the cello tape. अगर ऐसा लग रहा है कि स्टिकर सेलो टेप के साथ ही निकल रहा है तो धीरे-धीरे सेलो टेप को निकालिए और इस टाइप से प्रेस कर दीजिए बाद में, ताकि जब हम इसके ऊपर रेजिन का मिक्सचर डालेंगे तब ये स्टिकर लूज़ ना पड़ जाए। अभी उसके बाद हम बॉर्डर थोड़ी डेकोरेटिव बनाएंगे और उसके लिए मैं यहाँ पे क्रिस्टल्स ले रही हूँ। ये क्रिस्टल्स आपको कोई भी क्राफ्ट शॉप में मिल जाएगा। जब ये फाइनल रेडी हो जाएगी फ्रेम, तब ये क्रिस्टल की बॉर्डर कुछ अलग ही इफेक्ट दिखाएगी ये पूरी फ्रेम में। तो यहाँ पे हमने पूरी सर्कल में बॉर्डर बना ली है और फाइनली हम रेजिन मिक्सचर का फाइनल कोट करेंगे इस टाइप से। धीरे-धीरे करेंगे ताकि ये बाहर ना गिरे। अगर ये बाहर गिर जाएगा तो नीचे की साइड पे पूरा रेजिन स्टिक हो जाएगा और फिर बेस में उसको साफ़ करना उसकी कुछ अलग ही प्रोसेस आती है, तो वो दिक्कत ना आए इसके लिए हम सबसे पहले ही उसका प्रिकॉशन ले लेंगे और धीरे-धीरे ही रेजिन पॉर करेंगे ताकि नीचे की साइड पे एक्स्ट्रा रेजिन गिरे नहीं। After 24 hour it's ready. यहाँ पे हमने गोल्डन कलर की बॉर्डर बना ली है। कैसा लगा ये मेरा art, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगले फ्राइडे को ठीक शाम साढ़े छः बजे फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए stay connected with The Creation Studio. Bye bye.